कि नमस्ते आज मैं लेक्ष आई हैं आपको नएया recipe नएया recipe नएया तरक्ष का शीड़ू बना रहे हूं में आज बना रही हूं तो आप देखे सोचिंगे क्या चीज बना रही है तो में पूरा कम्पलेट हो जाएंगे तो आपको दिखांगे किस तरकी से बने हैं और जो भी मैंने मसाला त्यार के मैं सब बचोछ बता हूंगे आपको सब से एल यह जबंद में लिये आता आता अलग से मिन्ते हैं यहां पेचाने वाले कम है तो कमी बनाएंगे इसमें मिने, ई देख सकते हैं ब्रेड मसाला एक बहुते हैं तो आपको प्रोग लोग क्या बोलते हैं को नुपढ़े आपके में जूटाना आपने एक क्या चीज है एक। मार्केट में मूते हैं इसको में जाड़ा यूच नहीं कर भी मदद चमच इतने कर एक बड़ा चमच अलका से ओड़ा दिन दिन एक चमच नमक लिए इसको में अच्छी तरह हापों की साब मिक्स कर लोंगी है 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 आप लग सोचेंगे का से बाटते हैं आप लोग सब्सक्राइब्सेाब कर दीटेख लिए इस थिख सकता है та बाहर से दिखेगा मंदल की बिल्कुल यूनिक तरीके से अच्छी मंदल खुलावर के तरह दिखेगा आपको मैंने लिया यहाँ पर आज काफी गुलाव बेला के अप्तर नीचे गिर जाते पंखोरी हैं तो इसको बेस्ट नि करते हैं कभी कोई चट्री मिला लेते हैं कोई क करदी को किज घंद देख सकते हैं तो पर चेलो णक्ते हैं पुझान जान देख विलता किका जाएं तो बहुत अच्छे लगते अच्छे क्वास ल reduce और एक पालक जो हमारे यहां पे बड़ी बड़ी पत्ते पालक यह पालक की ना से जाना जाते एविए थोड़ा से चोट किया है और गुलाब तो मैंने काफी जादा लिया है तो एमें सारा कुछे अट्टे में डाल दूए इसको तो अ कि अ आव ठिसको में अचिए डर इ słuचों की अधीया बान चो amplitude अधीया श्चाक एक ब secondop बोन पॉनकी जबिए आते इसकारा जब सीटू जबनाएंगे आप तरी पुला सवाँगे आपनी सार्शे पानी डालूंगे जब सीटू के आट्टों के साथी नीश्क वेड़ीया करके आपनी बढ़िया आट्ट्टा इधिके कमधिया और देखने में किती नाच्छा लगरें आट्टा देख सकते हैं आप कितना मुल्ड फुलावर कि थार खानी को भी बैसी लगे खानी की अलग लग फ्लेवर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, इसमें नाटा दिकुल लगा दिये, इसमें नरह हो जुगाए, इस चोछा सा बड़तन लिए में डोंगा, इसमें थोरा हल का दिये, इसमें तरह से तरीके से, इसकी डिजाइन देख सकते हैं उपने कंड़ा कालर के तने अच्छी लग रहे हैं, इसको बिल्कुल गर्म करें गर्म कपड़ी में, गपन्बब ले ले कंबल देदो, इसकी उपर से कपड़ा देदा, इसकी तरह से रखे ही हमारे साइट में, और में आ दुगाँगे, आपक शीडू के अंदर तो इसमें थोड़ा सा पिनट ली है थोड़ा सा यह क्या होता इसको मगज थोड़ा सा मगज ली है तो तो इसमें तील डालूंगे हलका सा ब्रॉन करके बूहने कि उसको उसके बाधर मिक्सर में फिरकुर पीस के बताऊंगे नहीं आपको अभी उसको झाथी में बुहने एक संवस्कता इंधबर आप आय शार नाद जाए है तो इसमेमे ने भीर का रहा हैं इसमें डालूंगे सा एक बटे मयरा है लेह हो पट्य मां क्रेंने नहली मन करिको तो भी मौनयानी हिरी प्सक भानानों अभड़न बच्छ ज़ादे हो जादा पानी डाल गदानिगे घ्ल्लाऊ जादा कि निए नो जिए भड़ा खनी-घनी होना चेजिए एक मैं अभड़ा सब्राप गलाप गलाप करी घ्ल्फ सेवाटिया है शेवे शेवे में प्रतुमॉ मसाला मेरे चिल्टु के अंटे डाले हम स्दुटु की अंटे डाले हमां आया वुर्य जच्ण Brazil पर सच्णपितने चमन की हाजिए रहते हमां एक तर में लबन लबी शेर दाले हमां सेंटें के त्रें बाले हमां लेखर देखा इसके खुश्पू कितनी अच्छी आ लिए है अब करत बनाती में चक्नी सीटू के लिए थोड़ा सा प्याज लिए है थोड़ा सा अधरत लसन है अल्का जादा नहीं स्पाइसी से बिल्कुल स्पाइसी से बनाएंगे मैं अधिके लाव नुक्षिक अधिके टमाटर काटके अधिके टमाटर तो देख साले से हरी मिर्च अधिक चटपटा सा बनाएंगे चटपटा सा और देख साथ में एक तीना रख वार अग्षा नुक्षा गुलाफी बचा करी कचटे में प्रेंगे और कल वारिश कुद्ध होती जादा हमारे गुलाफी गुलाफी जादा दुना कमपनी चट चुके हैं तो मद भूस सारे उठाय तो थोड़ा सुखाने रखी हूं थोड़ा समय चटनी बनाए बनाए और बनाद भूठी चटनी थोड़ा सीटु में यूच्च किया थोड़ा चटनी के लिए कल इसी कमेने बनाए थे एक क्या थोड़ा हो चुका है जाए चाटनी के साथ सीड़्फण में क्या मजा हुआ है हाहा है इस दा हमारे खी आठ अब रड़ी हो चुका है यह लिए कितना फुला फुलास होगे विए ब्रट के तरह होगे बनाए ब्रड़ के तरह होगे और वर्कुनियक हुआ है इसको बनाएंगे सिटू है यह सबसे आट कि न सारे न कितना ज़ादा होगे जब ग्राम ना सबसे ए कशले लिए तो न मताश्या आशा लिए एसे फ्रोड़ कर दीख है आप इसी शीड़ आपने के पहले इस तर बेजिए नहीं कालिये देगी इस तर किसे यह हमारे सीट बनके तर द्यार इस तर किसे बनाएं बड़ा वाला जोगी तर किसे बनाएं अईसे करके जो शुक्या को बता नाशित.. अईसे बसां शुक्त तर कि यह हिए अईसे शुक्त जीटा इंपने जाना रहे हैं देख से इस तरीक से राष्ट में शोरी मोमोनी सीडूला सीडूय इसे कितना जाना आये बोलने में कुछ और बोलना था कुछ और बोल देती हैं सुरी इसके लिए माप करना